दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल hindi ki bindi पर। आइए आज कुछ नई चीज़ सीखते हैं हिंदी भाषा, हिंदी साहित्य, हिंदी व्याकरण में।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं संक्षेपण पार्ट टू। इसमें हम संक्षेपण के नियम और अन्य बिंदुओं को लेकर के वीडियो बनाएँगे। वीडियो प्रारंभ करें उससे पहले आप सबसे निवेदन है, यदि आपने hindi ki bindi चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को जरूर दबाएँ ताकि सभी प्रकार की वीडियो की सूचना आप तक पहुँच जाए और आप आसानी से देख सकें। हमारा वीडियो बनाने का तरीका ये है कि हम जो तथ्य है, जो बात आपको कहना चाहते हैं वो आपके समक्ष हो, व्यक्ति विशेष आपके समक्ष न हो। और बहुत सारी चीज़ें मैं पहले लिख लेता हूँ और उसके बाद आपके समक्ष प्रस्तुत करता हूँ। बहुत सारे यूट्यूबर्स उस चीज़ को मौखिक रूप से बोल करके बताते हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि लिखा हुआ आपके सामने ज़्यादा अच्छा रहता है ताकि आप स्पष्ट रूप से उसे देख सकें, पढ़ सकें, सुन सकें, समझ सकें। तो ये हमारा एक तरीका है वीडियो बनाने का। हो सकता है कुछ विद्यार्थियों को, कुछ अभ्यर्थियों को अच्छा न लगे तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। वो आप जहाँ पर अच्छा लगे आप स्वतंत्र वहाँ देख सकते हैं, लेकिन हमारा ये तरीका है। और चूँकि ये भी बहुत से विद्यार्थियों के कमेंट्स आए थे हमारे पास, तो हमने ये तरीका ही अपनाया। खैर, हम संक्षेपण की वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो संक्षेपण एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। एक वीडियो हम पहले बना चुके हैं इस संबंधित। इसमें आपको सिर्फ अकादमिक और आपकी जो प्रतियोगी परीक्षाएं उन्हीं के लिए नहीं, बल्कि हर प्रकार के प्रश्न का उत्तर देते समय आपको संक्षेपण की कला आनी चाहिए कि शब्द सीमा के आधार पर जिन प्रश्नों के उत्तर मांगे जाते हैं उनके लिए संक्षेपण और पल्लवन दोनों चीज़ें बहुत आवश्यक है। हम पल्लवन को भी समझाएँगे, उसकी वीडियो भी अलग से बनाएँगे, लेकिन आज संक्षेपण के पार्ट टू की वीडियो है और संक्षेपण को हम तीन चार पार्ट में समझाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि एक बहुत छोटा टॉपिक लगता है लेकिन बड़ा टॉपिक है और बहुत काम का टॉपिक है, बहुत सारी चीज़ों में काम आता है। इसलिए आप इसको गंभीरता से पढ़ें और वीडियो पूरी देखें। अच्छी लगे तो लाइक करें और यदि समझ में न आए तो हमें बताइएगा, हम उसको और स्पष्ट करने का प्रयास करेंगे।
तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। संक्षेपण के नियम। यद्यपि संक्षेपण के निश्चित नियम नहीं बनाए जा सकते, तथापि अभ्यास के लिए कुछ सामान्य नियमों का उल्लेख किया जा सकता है। यानी कि हम ऐसा कोई खाका नहीं बना सकते ये ये नियम होने चाहिए, ऐसा ऐसा हो सकता है, होने होता है। लेकिन हम ये कह सकते हैं ऐसा ऐसा हो सकता है, किया जा सकता है, यानी कि एक संभावना है। तो वो कुछ नियम बनाए गए हैं, वो हमने ही बनाए हैं, वो आप देख लीजिए। संक्षेपण के विषयगत नियम इस प्रकार के हैं। पहला है मूल संदर्भ को ध्यानपूर्वक पढ़ें। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। आप किसी भी प्रश्न को उत्तर देते समय उसका प्रश्न को मूल पढ़ना चाहिए। कई बार क्या होता है, उस प्रश्न का उत्तर हम जानते हैं, लेकिन जल्दबाजी में उसको गलत तरीके से पढ़ जाते हैं और उसका उत्तर जो हमारे मस्तिष्क में पहली बार कौनता है वो लिख देते हैं। प्रश्न को पूरा पढ़ने के बाद जो उत्तर होना चाहिए वो नहीं लिख पाते हैं। तो इसलिए मूल संदर्भ को ध्यानपूर्वक पढ़ें, कम से कम दो या तीन बार पढ़ें। जब तक उसका संपूर्ण भावार्थ स्पष्ट न हो जाए तब तक संक्षेपण लिखना आरंभ नहीं करना चाहिए। देखिए एक चीज़ और, जब आप किसी भी तथ्य का, वक्तव्य का, भाषण का संक्षेपण करते हैं तो आप उसको पहले पढ़ते हैं, सुनते हैं, देखते हैं, तो उस एक घंटे या आधे घंटे या चालीस पचास पेज के वक्तव्य को, भाषण को, लेख को आप पढ़ने के बाद उसका मूल जो है संक्षेपण, वो आपके मस्तिष्क में उतर आता है। अब आप उसको लिखना है सिर्फ, तो जब उतरता है तब अलग बात है, लेकिन लिखते हैं तब उसको और सीमित करने का प्रयास करते हैं और सार में लाने का प्रयास करते हैं। तो आप पढ़ते पढ़ते उस चीज़ को समझ जाते हैं कि ये चीज़ अनावश्यक है या इसकी आवश्यकता नहीं थी, ये बात तो वहाँ कह दी गई थी इस रूप में। तो इसके लिए यह आवश्यक है कि मूल अवतरण को कम से कम तीन बार पढ़ा जाए। मूल के भावार्थ को समझना ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, उसको समझे बिना हम कैसे संक्षेपण कर सकते हैं। मूल भाव समझ लेने के बाद आवश्यक शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को रेखांकित करें जिनका मूल विषय से सीधा संबंध हो अथवा जिनका भावों या विचारों की अन्विति में विशेष महत्व हो। इस प्रकार कोई भी तथ्य छूटने न पाएगा। यदि हम मूल को समझ जाएंगे तो निश्चित रूप से सारी बातें फिर हम स्पष्ट रूप से कह देंगे, फिर कोई बात छूटेगी नहीं। अगला बिंदु है संक्षेपण मूल संदर्भ का संक्षिप्त रूप है। इसलिए ये ध्यान रखना है कि उसका मूल का संक्षिप्त रूप है, उससे अलग कुछ भी नहीं है, बस उसका छोटा रूप है, चीज़ वही है। इसलिए इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इसमें अपनी ओर से किसी तरह की टीका टिप्पणी अथवा आलोचना प्रत्यालोचना न हो। अपनी तरफ से आप मत जोड़िए, क्योंकि वो आपके पास जो है पहले से उसी को छोटा करना है। ऐसा नहीं है कि उसके लिए आप कोई दूसरी चीज़ कह दो अपनी तरफ से, नहीं, आपको उसी का छोटा रूप करना है। उसको स्पष्ट करने के लिए आप अपनी तरफ से कुछ मत कहिए, अलग से मत कहिए कुछ भी।
संक्षेपण के लेखक को न तो किसी मतवाद के खंडन का अधिकार है और न अपनी ओर से मौलिक या स्वतंत्र विचारों को जोड़ने की आवश्यकता है। बहुत सारे लोग संक्षेपण में ऐसा भी करते हैं, जैसे मान लीजिए कोई विचार है, कोई मत है, आप उससे सहमत या असहमत हैं तो आप उसके विपक्ष में अपनी बात कहते हैं। यदि आप उससे सहमत नहीं हैं तो आप असहमति का विचार रखते हैं, सहमत है तो सहमति के, वहाँ वास्तव में आप का जो कार्य है वो उस पर टिप्पणी करना, उसका विश्लेषण करना, उसकी व्याख्या करना, उसका अर्थ करना, उसका भावार्थ करना, ये नहीं है। सिर्फ आपका काम संक्षेपक का है तो आप संक्षिप्त करना है उस चीज़ को जो बड़े रूप में है। आप भले ही उससे असहमत हों उस विचार से, तो भी आपको उसको लिखना है। ऐसा नहीं है जिससे आप असहमत हैं उसको छोड़ दें और जिससे सहमत है सिर्फ वही बातें लिख दें, तो ये नहीं होना चाहिए। उसे तो मूल के भावों अथवा विचारों के अधीन रहना है और उन्हें ही संक्षेप में लिखना है, ये बात मुख्य रूप से है। अगला बिंदु है, संक्षेपण को अंतिम रूप देने के पहले रेखांकित वाक्यों के आधार पर उसकी रूपरेखा तैयार करनी चाहिए। यानी कि जब आप पढ़ते हुए पहली या दूसरी या तीसरी बार जब उसको पढ़ते हो तो उस मूल को आप देखते हैं उसमें कुछ बिंदु ऐसे होते हैं जो विशेष होते हैं, यानी कि दो या तीन लाइन में दो तीन शब्द ऐसे आ जाते हैं जो दो तीन लाइन उन शब्दों के इर्द गिर्द घूमती है। या पहली लाइन से हम किसी बात को शुरुआत करते हैं तो उसी लाइन के इर्द गिर्द एक पूरा पैराग्राफ घूमता है, तो आप उसको अंडरलाइन कर लेते हैं और फिर आप ये देखते हैं कि उसके अनुरूप रूपरेखा आपको बनानी है। यानी कि ये बात है, इसको हमको छोटे रूप में कहनी है, जिसके लिए उन्होंने दस पंक्तियाँ इस्तेमाल कर ली या पचास शब्द इस्तेमाल कर लिए, उसको हम लघु रूप में कहेंगे। फिर उसमें उचित और आवश्यक संशोधन, जोड़ या घटाव करना चाहिए। जोड़ घटाव का मतलब ये नहीं अपनी तरफ से जोड़ो और अपनी तरफ से घटाओ, मतलब वहाँ जो दिया गया उसमें से क्या रखना है, क्या जोड़ना है और क्या घटाना है, क्या हटाना है, ये बात ध्यान रखनी है। यहाँ एक बात ध्यान रखने की यह है कि मूल संदर्भ के विचारों की क्रम व्यवस्था में आवश्यक परिवर्तन किया जा सकता है। अब यहाँ क्रम व्यवस्था का मतलब ये है, जैसे कि हमने पहले बताया, क्रमबद्धता चेंज नहीं, क्रम व्यवस्था चेंज होनी चाहिए, क्रमबद्धता चेंज नहीं होनी चाहिए। मतलब जैसे कि मान लीजिए मूल अवतरण के पहले पैराग्राफ में बात की गई है परिश्रम की, और दूसरे अवतरण में उसमें बात कर दी यथार्थ की, तीसरे अवतरण में फिर परिश्रम की बात कर दी, तो आप पहले और तीसरे अवतरण की बात को एक साथ लिख सकते हो कि उसमें परिश्रम की बातें हैं, दूसरे अवतरण की बात जो उसमें है यथार्थ की, उसको आप अगली चीज़ से जोड़ सकते हो या उससे पहले रख सकते हो। तो ये व्यवस्था आप परिवर्तित कर सकते हो।
ये कोई आवश्यक नहीं है कि जिस क्रम में मूल लिखा जाए उसी क्रम में संक्षेपण भी लिखा जाए, लेकिन यह अत्यंत आवश्यक है कि उसमें विचारों का तारतम्य बना रहे। मूल चीज़ ये ध्यान रखनी है। ऐसा मालूम हो कि एक वाक्य का दूसरे वाक्य से सीधा संबंध बना हुआ है, यानी कि वो लिंक, वो जो जुड़ाव है वो नहीं टूटना चाहिए, उसकी क्रमबद्धता तारतम्यता में कोई बदलाव नहीं हो। हाँ, उसके विचारों में अगर आप देखते हो कि एक रूपता पहले में है, चौथे अवतरण में है, तो उसको आप एक जगह जोड़ सकते हो। अगला है, उक्त आलेख को अंतिम रूप देने के पहले उसे एक दो बार ध्यान से पढ़ना चाहिए। यानी कि आप जब संक्षेपण कर लें अपनी ओर से तो उसे एक दो बार पढ़ लेना चाहिए। कई बार क्या होता है कि हम भावावेश में बहुत सारी बातें कह जाते हैं जो पहली बार कह दी गई हैं या पहली पंक्ति में कह दी गई है और अंतिम पंक्ति में भी उसको कहने का प्रयास करते हैं। ख़ास तौर से जिनको लिखने का थोड़ा अधिक शौक होता है, जो राइटर वाली श्रेणी में होते हैं, लेखकीय श्रेणी में होते हैं, वो एक ही बात को अलग-अलग तरीके से कहते हैं। जैसे इसको आप ऐसे समझिए कि जब कोई प्रेमी अपनी प्रेमिका को या प्रेमिका अपने प्रेमी को जब पत्र लिखती है तो वो बात एक ही है, उसे आप कहें कि मैं आपसे प्रेम करता हूँ, लेकिन या आप बहुत सुंदर हैं, लेकिन इसी बात को वो बार-बार कहेंगे, उपमा देते हैं, आपका मुखड़ा चाँद की तरह है, आप गुलाब की तरह हंसती हैं, कलियों की तरह खिलखिलाती हैं, हाँ चांदनी की तरह आपका रूप निखर आया है। तो ये सारी चीज़ें एक ही वाक्य में, एक ही पंक्ति में आप बहुत सुंदर है में समाप्त हो जाती है। लेकिन जैसे प्रेमी अपने प्रेमी का वर्णन अलग-अलग रूपों में करता है, तो ठीक ऐसे कई बार हम उस चीज़ को तीन या चार बार कहते हैं और मूल में यही बात होती है। उसी बात को आपको ध्यान में रखना है कि वो चार पांच बार अलग-अलग रूप से एक ही बात जो कही गई है उसको हमें एक ही रूप में लिखना है, एक ही बात कहनी है, उसके लिए अलग-अलग नहीं कहना है, ताकि कोई भी आवश्यक विचार छूटने न पाए और अनावश्यक विचार उसमें जुड़ना न पाए। जहाँ तक हो सके वह अत्यंत संक्षिप्त हो। यदि शब्द संख्या पहले से निर्धारित हो तो यह प्रयत्न करना चाहिए कि संक्षेपण में उस निर्देश का पालन किया जाए। सामान्यतः उसे मूल संदर्भ का एक तिहाई होना चाहिए, हालांकि ऐसा नियम नहीं है लेकिन होना चाहिए, ऐसी संभावना एक पैदा हो सकती है, ताकि वो संक्षिप्त रूप है तो संक्षेपण संक्षिप्त रूप में ही होना चाहिए, मूल का छोटा अंश होना चाहिए। अंत में संक्षेपण को व्याकरण के सामान्य नियमों के अनुसार एक क्रम में लिखना चाहिए, यानी कि जो बात पहले आनी चाहिए वो पहले आनी चाहिए, जो लास्ट में आनी चाहिए वो लास्ट में आनी चाहिए। उपयुक्त सारी क्रियाओं के बाद संक्षेपण के भावों और विचारों के अनुकूल एक संक्षिप्त शीर्षक दे देना चाहिए, यानी कि इन सबको लेकर के, किस बात को लेकर के आप सारी बातें कह रहे हैं, तो एक उपयुक्त शीर्षक आप लिख सकते हैं, ये पहले या बाद में जैसा आपको उचित लगे। आप शीर्षक को तो बहुत पहले पकड़ जाते हैं, जब मूल लिख, मूल पढ़ते हैं तभी उस समय ही। और शीर्षक ऐसा हो जो सभी तथ्यों को समेटने की क्षमता रखे, उसे सारी बातों का प्रतिनिधित्व करना चाहिए। जहाँ तक संभव हो शीर्षक लघु और कम से कम शब्दों वाला होना चाहिए, ताकि उसमें सारी बातें स्पष्ट हो जाएं, सहज रूप से उसके अंदर कह दी जाएं।
तो विद्यार्थियों, ये थी आज की वीडियो। आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आपके मन में कोई सवाल हो, कोई जिज्ञासा हो, कोई प्रश्न हो तो आप हमें कमेंट्स के माध्यम से बताइए, हम आपके प्रश्न का निदान करने का प्रयास करेंगे। वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी इसलिए हम यहीं रोकते हैं। शेष पार्ट अगली वीडियो में हम इसका आपको बताएंगे। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।